तो आज ये हमारा जो यूनिट थर्ड हमने स्टार्ट किया था फीलिंग्स, उसका ये पार्ट टू है। तो I thought वो कुछ ज़्यादा ही लंबा हो रहा था तो मैंने, मेरे को लगा कि उसमें मैं थोड़ा इंट्रोडक्शन दे देती हूँ उसका तो फिर मैं नेक्स्ट वीडियो बना लूँगी, फिर वहाँ से हम स्टार्ट करेंगे। तो आज हम, इसीलिए मैंने दूसरा वीडियो बनाया है तो इससे, इसमें हम देखेंगे थ्री पॉइंट टू से, ठीक है? रीडिंग एक पैसेज दी गई है, समझो आप एक स्टोरी दी गई है, उसको हमें पढ़ना है, ठीक है? तो ये एक इसका नाम है लव लव के ऊपर, ओके? तो ये हम इसमें डिस्कस करेंगे। तो read the story by Guy Maupassant and answer the questions that follow. तो ये मतलब एक जो हमारे राइटर थे, उन्होंने ये एक स्टोरी लिखी थी तो वहीं से ये लाई गई है स्टोरी हमारे इसमें इन्होंने इसको किया है पुट ऑन किया है हमारे इस Ignou के मटेरियल में। तो आज हम ये डिस्कस करेंगे, ठीक है? तो ये story which is based on love, ठीक है? तो I am a simple man with simple tastes. तो ये जो राइटर हैं, ये बोलते हैं कि मैं एक सीधा साधा इंसान हूँ और मैं ज़्यादा, मेरे सिंपल सिंपल टेस्ट है, मैं ज़्यादा कुछ नखरे वखरे नहीं करता हूँ, मैं बड़ी चीज़ों का शौकीन नहीं हूँ। I was born in the countryside and never left it. मैं कंट्री साइड के बाहर पैदा, मतलब समझो आप एक कंट्री साइड होता है जो आपकी सिटी हो ना, सिटी से बाहर जो समझो गाँव वगैरह जो हो, सिटी से बहुत दूर वाला जो एरिया होता है उसको बोलते हैं समझो गाँव में। तो ये बोलता है कि मैं एक गाँव जैसे एरिया में पैदा हुआ था और मैंने कभी वहाँ से उसको नहीं छोड़ा। So I love the earth, the fresh air, everything that grows, animal and the wind and the sky. तो मैं हर एक चीज़ से बहुत ज़्यादा प्यार करता हूँ, चाहे वो अर्थ हो जिसको हम माँ माँ बोलते हैं, हमारी ज़मीन जो है, हम जिस पे धरती जो है हमारी, उससे मैं बहुत प्यार करता हूँ। जो फ्रेश एयर है, हवा है, साफ़ हवा, या जो कुछ इस धरती पे उगता है, चाहे एनिमल्स हों, हवाएं हों या आसमान हो, मुझे इन सबसे प्यार है। तो ये हमारे राइटर बोलते हैं। I am also very fond of hunting, yet the sight of the wounded creature of the blood in its fur or feathers on my hands affects my heart and almost makes it stop. तो uh, मुझे जो हंटिंग, यानी हंटिंग होता है, हंट होता है शिकार करना, तो मुझे शिकार, जो राइटर है बोलते हैं कि मुझे शिकार करना बहुत पसंद है, लेकिन जब मैं किसी क्रिएचर का शिकार करता हूँ, चाहे बर्ड का हो या किसी जानवर का ये करता हूँ, शिकार करता हूँ, और जब वो ज़ख्मी हो जाता है और जो उसके फ़ेदर्स, खून भरे फ़ेदर्स मेरे हाथों पे आके गिरते हैं, तो उसका मेरे, जब वो मैं देखता हूँ, जो खून भरे फ़ेदर्स होते हैं जो कि मेरे हाथ पे गिरते हैं, उसका मेरे दिल पे बहुत बुरा असर पड़ता है और मन करता है, मतलब वो चीज़ मुझे हमेशा रोक देती है, तो वो चीज़ मुझे अच्छी नहीं लगती है। ये सही बात है कि मुझे शिकार करना पसंद है, लेकिन जब वो जानवर या वो क्रिएचर मर जाता है तो वो उस चीज़ से मेरे दिल को बहुत ज़्यादा ठेस पहुंचती है, बहुत बुरा भी लगता है।
चले जी आगे। That year the cold weather got in suddenly towards the end of autumn and I was invited by one of my cousins Carl de Rainville to go with him and shoot ducks on the marshes. We were to set out one day at daybreak and were expected to get back at sunset. तो आगे बोलते हैं कि एक एक साल आ, मतलब किस किसी साल पास्ट में बात करते हैं कि एक टाइम था एक साल आई जब आ, बहुत ठंडी ठंडियाँ आने लग गई। ऑटम जो होता है जब पेड़ के पत्ते गिरने पेड़ों के पत्ते गिरने लगते हैं वो टाइम गुजर गया था। तो जब ठंडियाँ आने लग गई थी तो जो मेरा कज़न है जिसका नाम कार्ल डी रैनवेल है उसे मुझे बुलाया ठीक है इनवाइट करा अपने यहाँ। तो बोला कि हम डक्स वगैरह जो हैं उनको हम क्या करेंगे आ, आ, उनका शिकार करेंगे जो कि कहाँ पे मिल रही थी मार्शेज। मार्शेज होता है आप समझो दलदल होती है ना दलदल जैसी ज़मीनें जहाँ पे दलदल होता है वहाँ पे होती है ना बहुत सारी क्रिएचर्स होते हैं बहुत सारे बर्ड्स वगैरह होते हैं अलग अलग किस्म के वेटलैंड्स जिनको हम बोलते हैं वहीं। तो वहाँ जाएँगे और क्या करेंगे डक्स को शूट करेंगे यानी उनका शिकार करेंगे। तो उसके बाद है कि we were to set out one day at break day break and were expected to get back at sunset. तो उसके बाद ये बोलते हैं कि एक दिन हमने सोचा कि हम जाएँगे दिन से ब्रेक लेके हम जाएँगे शिकार करेंगे और शाम तक वापस आ जाएँगे। जब तक ये सूरज हो जाएगा तब तक हम वापस आ जाएँगे ठीक है सूरज उभरेगा। My cousin was a typical country gentleman stout red face jolly good natured and rather dull. तो ये बोलता है कि मेरा जो कज़न था वो एक आ, मतलब जेंटलमैन जैसा था थोड़ा मोटा था लाल कलर लाल कलर का उसका फेस था खुश मिजाज था और बहुत अच्छे नेचर का बंदा था। He lived in a house half farm house half castle situated in a charming valley. तो उसके बाद ये बोलते हैं कि जो वो एक मकान में रहते थे जो कि हाफ फार्म हाउस था ठीक है। तो जो जैसे ज़मींदारों का जो होता है ना घर वैसे उस टाइप का घर था। और जो कि कहाँ पे सिचुएटेड था वो सिचुएटेड था एक बहुत प्यारी वैली के अंदर ठीक है। उसके बाद I arrived at my cousin's in the evening. तो मैं शाम को मेरे कज़न के घर पहुँचता हूँ। It was freezing cold and we had an early dinner in the large room whose walls and ceilings were covered with stuffed birds, herons, owls, nightjars, vultures and falcons and every kind of hunting weapon. तो ये बोलते हैं कि जब मैं शाम को उधर पहुँचता हूँ तो बहुत ज़्यादा ठंड थी मतलब वो होते हैं ना हाथ जम जाते हैं वैसी ठंड थी। तो इसीलिए हम जल्दी डिनर करने के लिए चले गए। तो हमने एक बड़े से रूम में हमने डिनर करा और मैं जब मैं डिनर कर रहा था तो मैंने देखा जो उस रूम की सीलिंग्स वगैरह थी दीवारें वगैरह थी वो उधर क्या रखा गया था उधर रखे गए थे बहुत सारे वो शिकार करने के टूल्स वेपन्स हथियार रखे गए थे जिससे हम फाल्कन्स जो होते हैं हमारे वो एक किस्म की ईगल जैसी होती है ईगल नहीं होती है बट वो एक ईगल की फैमिली से बिलोंग करती है।
और जैसे फालकून्स होते हैं, फालकून्स भी एक वो बड़ी सी वेटलैंड्स में बहुत मिलती है, उसकी बहुत बड़ी जो बीक होती है उसकी बहुत लंबी होती है, चोंच उसकी बहुत लंबी होती है, बहुत बड़ी होती है। तो वो उस उसको मारने के हथियार, वल्चर्स जो होते हैं, वल्चर्स भी एक ऐसी ही होती है उड़ने वाली, तो वो और नाइट जार्स, आवल्स और बर्ड्स वगैरह, इनको मारने के क्या अलग अलग हथियार बहुत सारे वहाँ पे रखे गए थे। We were to be up at half past three in the morning in order to be at the spot where we could wait for the birds. तो ये बोलते हैं कि अभी मतलब हम तो इन्होंने डिसाइड किया कि हम साढ़े तीन के अराउंड यहाँ से हम चले जाएंगे उधर उस जगह पे जहाँ पे मतलब बर्ड्स उस टाइम होंगी, तो हम जहाँ पे बर्ड्स बैठे होंगे हम जल्दी ही जाएंगे तो उनको पकड़ लेंगे, उनको उनका उनका उनको उनका शिकार कर देंगे। उसके बाद on that spot a hut had been built to shelter us somewhat from piercing wind which comes before daybreak. तो उसके बाद ये बोल रहे हैं वहाँ पे जहाँ पे हमें जिस जगह पे वेट करना था बर्ड्स के आने का, वहाँ पे एक uh, ये बना गया था हट, एक कोठरी uh, लकड़ी की जो होती है ना बनी हुई होती है, uh, वो बनी हुई थी और जिसके अंदर मतलब वो आती थी, तो जिसमें छेद थे जहाँ से सुबह होने से पहले जो ठंडी ठंडी हवाएं होती है ना वो आ रही थी, ठीक है। Okay, my cousin said I think there will be very sharp frost. तो ये बोलता है कि मैं, मैं मेरा कज़न बोलता है कि अभी ये वहाँ गए नहीं होते हैं तो ये अभी ये बता ही रहा था कि वहाँ पे ऐसा ऐसा, तो वो बोलता है कि जब हम वहाँ जाएंगे तो वहाँ पे बहुत ज़्यादा ठंड होगी और वहाँ पे आ, मतलब आ, बहुत ज़्यादा वहाँ पे ठंड होगी। तो we had better turn in early tonight as we shall have a hard day tomorrow. तो इसीलिए चलो हम जल्दी ही सो जाते हैं क्योंकि सुबह हमारा दिन बहुत सख्त होने वाला है। तो at three o'clock he woke up, और तीन बजे जो इसका कज़न है वो उठ जाता है। ड्रेसिंग क्विकली, जल्दी से तैयार हो जाता है। I went downstairs and dressing quickly I went downstairs and was given hot coffee and sandwiches. तो ये बोलता है कि मैं तीन बजे उठ आ, मतलब वो तीन जैसे तीन बजते हैं वो मुझे उठा, खुद भी उठता है और मुझे उठा देता है और मैं जल्दी से कपड़े पहनता हूँ, तैयार हो जाता हूँ और मैं नीचे जाता हूँ जहाँ मुझे क्या दी जाती है, कॉफ़ी, गर्म कॉफ़ी और सैंडविचेस दिए जाते हैं। Then we had some brandy, उसके बाद ये कुछ वाइन, ब्रांडी शराब जो होती है, अल्कोहल होता है, वो पीते हैं। आ, उसके बाद put on our fur coats, उसके बाद फर के जो इनके कोट्स होते हैं वो पहनते हैं। And accompanied by the keeper and two dogs, Plunger and Parrot, we set out. और उसके साथ ये क्या करते हैं, एक आदमी को अपने साथ रखते हैं और आ, साथ में आ, दो डॉग्स को भी आ, रखते हैं साथ में।
और जो हथियार इनको अपने साथ रखने थे वो हथियार वगैरह भी लेके निकल जाते हैं। We were soon on the edge okay we were soon on the edge of the marsh and took one of the little paths through the rushes to the hut. तो बोलते हैं कुछ ही देर के बाद हम वहाँ वेटलैंड पे पहुँच जाते हैं और थोड़ी ही टाइम चलते चलते हम अपनी हट जहाँ पे हम डिसाइड किया था जाना है हमें, हम पहुँच जाते हैं झोंपड़ी पे। I went in उसके बाद ये बोलता है राइटर मैं अंदर जाता हूँ and as we had nearly an hour to wait before the birds would awake I rolled myself self up in my rug to try and get warm. तो बोलते हैं अभी लगभग अभी एक घंटा ही था जब तक वो बर्ड्स जो थे वो अपने घोंसलों से बाहर निकलते। तो मैंने सोचा कि मैं तब तक अपना जो मेरे रग जो मेरा था मैंने ऊपर से पहना हुआ था उसको मैं अपने आप को उसमें ये कर दूँ। रग समझो आप इस, इसके पास जो कुछ ब्लैंकेट या कुछ होगा वहाँ पे उस टाइप का, तो इसने बोला कि मैं उसको उसके अंदर घुस जाता हूँ, थोड़ी गर्मी करता हूँ। Carl ordered a fire for I had begun to cough and my cousin was anxious that I should not catch a cold. तो उसके बाद ये बोलता है कि जो कार्ल है उसने बोला कि आग जलाओ क्योंकि उधर ठंड थी बहुत ज़्यादा और इतनी देर में मुझे जो ये राइटर है राइटर बोलता है कि मुझे खांसी आने लगी और मेरे जो मेरा कज़न था मेरे साथ उसको टेंशन हो जाती, उसको लगा कि मुझे कहीं ज़ुकाम ना हो जाए, मुझे कहीं ठंड ना लग जाए। But suddenly a peculiar cry, a lost wandering cry, passed over our heads, and the light from our fire showed us the wild birds. And suddenly it began to be light and dawn shone in the valley. लेकिन ये बोलता है इतनी देर में कुछ अजीब सी आवाज़ें आने लग गई जो कि समझ ही नहीं आ रहा था कहाँ से लग रहा था, चिल्लाने की आवाज़ें आ रही थी। और जब हमने ऊपर अपने सरों के ऊपर देखा तो हमने देखा कि अभी जो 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 लाइट जो इन्होंने आग जलाई थी वो उसकी रोशनी से क्या इनको वो जो जंगली बर्ड्स थे वो दिख रहे थे उड़ते हुए, ठीक है। And suddenly it began to be, और धीरे धीरे क्या हो गया, रोशनी जो उस वैली में धीरे धीरे रोशनी आने लगी, यानी सूरज उगने लग गया। Put out the fire said Carl, it's nearing daylight. तो उसके बाद बोलता है कि कार्ल जो इसका कज़न है वो उसको बोलता है कि अब जो ये आग है उसको बुझा दो क्योंकि अब दिन आ रहा है। And we saw the splendid uh, sight of long lines of ducks rising from the marshes and begin, beginning to fly away in perfect formation towards the horizon. तो ये बोलते हैं इतनी देर में हमने इतने इतना खूबसूरत सा नज़ारा देखा कि जो डक्स थे वो मार्शेस में वेटलैंड्स में वो क्या हो गए, वो uh, उड़ने लग गए एक अच्छे से, मतलब वो लाइन में एक दूसरे के पीछे पीछे वो क्या हो गए, एक हॉरिजेंटल लाइन जो होती है खड़ी लाइन में। जैसे आपने कभी देखा है चिड़ियाँ जब शाम को अपने घर जा रही होती हैं वो कितनी वो लाइन में चिल, चिल्लाते चिल्लाते जा रही होती हैं, लाइन वो एक एक के पीछे दूसरी, फिर बहुत सारा उनका वो एक बहुत सारा ग्रुप ही जा रहा होता है, कितना अच्छा लगता है वो नज़ारा। सेम यहाँ पे अप्लाई होता है। तो ये बहुत हैरान हो जाता है, बहुत खुश हो जाता है उस नज़ारे को देख के।
Then there was a flash of light from Carl's gun and a loud report. The two dogs ran forward. और ये बोलते हैं इतनी देर में जब वो चिड़ियाँ भाग रही थी तो इतनी देर में जो मेरा कज़न है उसकी उसने गन को स्टार्ट किया और उसमें से क्या एक गोली निकलती है और बहुत आवाज़ करती है और जो डॉग्स हैं वो भागने लगते हैं, जो इनके साथ डॉग्स थे। From then, nearly every minute we shot in turn, and Plunger and Pirate, out of breath but pleased, kept uh, bringing us the bleeding birds whose eyes fixed on me sometimes made me uneasy. तो उसके बाद बोलता है जैसी एक गन उसने निकाली उसमें से शूट करा तो उसके बाद हम बिना रुके ही मार मतलब दोनों हम चला रहे थे गोलियाँ उन पे उन बर्ड्स पे हम उनको हंट कर रहे थे। और जब वो मरे हुए उनका वो खून वो उनमें से निकल रहा था वो नीचे गिर रही थी मेरी आँखों के सामने वो बर्ड्स गिर रहे थे जिनको हम मार रहे थे तो उस टाइम पे कभी मुझे अच्छा भी लग रहा था कि आ, मारो लेकिन जब वो नीचे वो खून जैसी इससे पहले बोलते मुझे मुझे अच्छा लगता है हंट करना लेकिन जब वो मरे हुए सामने मेरे सामने आते उनके फैदर्स खून भरे मेरे सामने आते तो मुझे अच्छा नहीं लगता है। बोलता है मुझे अच्छा भी लग रहा था उनको हंट करना लेकिन जब वो उनका खून भरा वो मेरे सामने वो गिर के आ रहे थे और जब वो मेरी तरफ देख रहे होते थे तो वो मुझे बहुत ज़्यादा बीच बीच में बुरा लग रहा था। The sun had risen यानी अब तक जो सूरज था वो पूरा निकल चुका था and it was bright day with a blue sky and we were just going to return when two birds with outstretched necks and spread wings flew rapidly over our heads. बोलता है कि अब हमने जो दिन सूरज था निकल चुका था और बहुत अच्छा दिन था ब्लू कलर का आसमान था नीले कलर का आसमान था और इतनी देर में क्या होता है हम अभी हमने सोचा था हम अब निकलने ही वाले थे घर के लिए तो इतनी देर में क्या होता है बड़ी बड़ी नेक्स वाली जो गर्दनों वाली दो बर्ड्स अपने पर फैलाए हुए हमारे सर के ऊपर से गुजरते हैं। I fired and one of them fell almost at my feet. जैसे ही मैंने उनको देखा मैंने उस पर उन पर गोना उन पे सॉरी उन पे निशाना लगा दिया अपनी गोली का और उनमें से एक मेरे पैरों पे आके गिर गई। It was a teal with a silver breast and then in the blue space above me I heard a voice the voice of a bird. तो ये देखता है कि इतनी देर में एक किस्म की बर्ड होती है टील जिसको हम बोलते हैं जो कि जिस सिल्वर कलर की थी सामने से ओ and then blue space above me और मैं देख रहा था कि वो मेरे पैरों पे गिरी हुई थी और मैं ऊपर से ब्लू कलर का पूरा आसमान था और मैं इतनी देर में देखता हूँ कि बहुत सारी चिल्लाने की आवाज़ें आ रही होती हैं और वो आवाज़ें होती है जो दूसरी बर्ड होती है ऊपर को उसकी ए, ए दो बर्ड्स थी ना एक मर जाती है और दूसरी ऊपर ही होती है तो वो चिल्ला रही होती है। It was short, repeated, heart-rending lament, the cry of the other bird, the male of one I had killed. तो उसके बाद क्या होता है बोलता है कि ये जो मतलब रोने वाली मातम करने वाली जो ये उसकी आवाज़ें थी उस बर्ड्स की जो वो रो रही थी ज़ोर ज़ोर से, ये क्या थी? ये एक मेल बर्ड था, ठीक है, जिसका मैंने अभी एक दूसरा जो दूसरा बर्ड था वो मार डाला था। तो it circled round and round, looked looking at its dead companion which I was holding in my hand. वो क्या करती है, जो बर्ड ऊपर थी वो बार बार गोल गोल घूम रही थी और देख रही थी अपने जो दूसरा उसका जो पार्टनर था जिसको इस राइट जो राइटर हमारे उसने मार डाला था और उसका अपने हाथ में पे पकड़ा था। तो ये बोल रहे हैं कि वो उसको राउंड एंड राउंड घूम रही थी और उसको देखे जा रही थी। Carl was on his knees, his gun to his shoulder, watching it eagerly until it should be within shot. तो कार्ल जो था वो भी बहुत मतलब अपने घुटनों पे खड़ा था और मतलब जो उसकी गन थी अपने कंधे पे उठाई गई थी और अजीब मतलब देख रहा था कि ये क्या हो गया। तो फिर वो इतने देर में बोलता है कि you have killed the female he said and its mate will never fly away. तो वो इतनी देर में इसको बोलता है कि जो तुमने अभी जिसको मारा है तुमने फीमेल बर्ड को मारा है, यानी ये दो जोड़े होते हैं मेल फीमेल बर्ड्स वाले, एक दूसरे के साथ ही रहते हैं हमेशा। तो बोलता है इसको तुमने फीमेल जो है उसको मार डाला है और जिसकी वजह से तो जो दूस, दूसरा है जो अभी घूम रहा है गोल गोल ये कभी नहीं उड़ पाएगा, ये एक दूसरे के साथ जब तक रहते हैं तभी तक उड़ पाते हैं। तो it was true. तो ये राइटर बोलता है कि ये सच था बिल्कुल। The bird circled over us continually and continually and continued his cries. Never in all my life I have I heard sounds of such pain as came from that bird. तो ये बोलता है कि बिल्कुल सच था वो, मतलब वो पूरा हमारे इर्द गिर्द घूम रही थी, घूम रही थी और वो इतना मैंने जितना उस बर्ड की आवाज़ों से वो पेन मुझे लग रहा था, वो जब चिल्ला रही थी वो बर्ड, वो चिल्ला रहा था वो बर्ड, तो मुझे लग रहा था कि मतलब ये क्या मैंने कर दिया। लाइक वो मैंने मतलब ये राइटर बोलता है कि मैंने अपनी पूरी लाइफ में कभी आज तक ऐसी आवाज़ें, दुख भरी आवाज़ें अपनी लाइफ में नहीं सुनी थी। He was alone and lost. अब वो जो बर्ड था वो बिल्कुल अकेला और उसको सम वो अकेला हो गया था। Now and then he would fly away under the menace of the gun which followed his movements but he came back again and again. तो वो बोलता है कि जब वो तभी उड़ता जब उस पर कोई गन करता था, गन का वो उससे गन की आवाज़ से वो इधर उधर भागता था, लेकिन वापस इसी इधर ही आ जाता था again and again. I felt of I felt the sting of tears starting in my eyes. ये बोलते हैं जब मैं ये चीज़ें देख रहा था तो मुझे मतलब लग मैंने मैंने देखा कि मेरी आंखों में से कैसे उस टाइम आंसू आने लग गए। Leave the dead bird on the ground said Carl, let him come to it. तो उसके बाद बोलता है जो इसका कज़न है उसने इसको बोला राइटर को कि अब तुम इस बर्ड को, जो बर्ड मर गया है इसको तुम ज़मीन पे रख दो और जो दूसरा बर्ड है उसको इसके पास आने दो।
And at last he did come near us, careless of danger, seeking his mate in an agony of love. तो बाद में जब इसको ज़मीन पे रखते हैं तो वो बर्ड जो है वो उसके पास आता है। अब उसको बिल्कुल ख़तरे का कोई डर नहीं था और वो अपने मतलब उसको चाहता था कि उसका जो फीमेल बर्ड मर गया, उसको मर गई है, उसको अपने पास उसको ठीक कर दे। मतलब इतना वो इतना वो था कि क्या उसको बोलते हैं, मतलब नहीं उस वो मतलब जैसे हमारा कोई अपना मर्ज कुछ हो जाता है, मर जाता है तो कितना वो सैड फील करते हैं, सेम वही था उस मातम में, वो मातम मना रहा था वो bird. Then Carl fired and I heard the splash its body made in the water. तो उसके बाद क्या करता है जो कार्ल है, कार्ल उसके बाद ये करता है, फायर करता है और क्या करता है उसके बाद जिससे क्या हो जाता है उसकी बॉडी, तो जो कार जो कार्ल है वो उस दूसरे को भी फिर मार डालता है, ठीक है, यहाँ पे वही है I think. तो जो उसकी बॉडी है वो चले जाती है कहाँ पे, पानी में। Pirate sprang forward and in a few minutes brought it to me. तो Carl held the game bag open. I shook my head, what on earth are you doing. तो उसके बाद ये क्या करते हैं, वहाँ पे जाते हैं, उस वहाँ से उठाते हैं उस बर्ड को। तो फिर आ, क्या करते हैं, तो उसको ये बोलता है कि तुम ये क्या कर रहे हो, मतलब आ, जो कार्ल है उसको बोलता है कि तुम क्या कर रहे हो, जब ये लाते हैं बर्ड्स को एक जगह पे, तो फिर ये बोलता है कि I did not answer, मैं उसको आंसर नहीं कर रहा हूँ। I could not stop what I was doing, और मैं अपने आप को रोक भी नहीं पा रहा था कि जो मैं कर रहा था। When I had finished making a large hole in the ground with my gun, I said to Carl. तो जब ये बोलता है कि उसके बाद मैंने क्या किया, मैं एक ज़मीन में खड्डा खोद रहा था और अपनी गन से, और मैंने कार्ल को बोला कि please take the dogs and go, तुम इन कुत्तों को जो डॉग्स हैं इनको लेके तुम चले जाओ। I will put these birds in the ground and then I will catch up with you. मैं इन जो ये बर्ड्स हैं इनको मैं इस खड्डे में डाल दूँगा, दफन कर दूँगा और उसके बाद मैं तुमसे मिलता हूँ। He looked at me for few moments then whistled to the dogs and tramped off. तो उसके बाद वो मेरी तरफ कुछ पल देखने लगा और उसके बाद उसने अपनी जो विसल है उसको बजाया और डॉग्स को लेके चला गया। I buried the two dead birds in the same grave under the sky. उसके बाद ये क्या करता है, उन दो बर्ड्स को ज़मीन में दफन कर देता है, आ, आ, मतलब अंडर the sky यानी आसमान के नीचे। With rushes growing all around and in their own home at the heart of the gold and lonely marshes. तो उसके बाद बोल रहा है कि उसके बाद मतलब ये क्या करते हैं, यानी वो उसके बाद हमेशा एक साथ रही। तो उसके बाद उस ठंडे जो वो वेटलैंड थी उसमें वहाँ पे हमेशा उनका घर रहेगा, वो वहाँ पे हमेशा मर तो चुके हैं लेकिन वहाँ एक साथ मरे रहेंगे तो वो हमेशा एक साथ रहेंगे, इनडायरेक्टली ये इधर कहने का मतलब है। Then हमारे इधर आ जाता है चेक your progress. तो इधर है हमारा Answer the following questions. In what way is the narrator a simple man? तो आपको किस हिसाब से लगता है जो हमारा नरेटर है वो एक सिंपल इंसान है? मतलब जब आपने ये स्टोरी पढ़ी आपको क्या लगा? जब वो पहले ही बोल रहा था ना कि मैं सिंपल हूँ, एक मैं सिंपल किस्म का इंसान हूँ, तो आपको क्यों लगा? तो इसलिए लगा, इसका आप आंसर लिखोगे because he lived in the countryside, loved the earth and fresh air, wind and the sky. ठीक है, ये आंसर आपका रहेगा, बट ये ट्राई करने से पहले आपको खुद उसको सॉल्व करना है। ओके, इससे आपको समझ आएगा कि आपको कितना आता है। तो then how long did they wish to spend shooting ducks? तो ये बोल रहे थे कि उसके बाद इन्होंने कितने टाइम, वो बोल रहे थे कि हम जो ये है डक्स डक्स जो थे उनको कब तक उनका शिकार करते रहेंगे। तो इसको आप आप लिखोगे मॉर्निंग टिल इवनिंग, यानी सुबह से शाम तक। वी जब ये बोलते हैं we were set out one day at daybreak and were expected to get back at sunset. तो उसके बाद तीसरा है हमारा what do you get what do we get to know about the narrator's cousins from paragraph four. तो पैराग्राफ फोर पढ़ के आपको क्या लगता है कज़न के बारे में क्या पता चला? तो ये पता चलता है कि he enjoyed hunting, he was proud to be one and like to display his trophies of birds. तो आ, ये जो इसे ये देख पढ़ के पता चलता है कि वो उसको हंटिंग बहुत पसंद है और उसको अच्छा लगता है ये दिखाना अपनी ट्रॉफीज़ बर्ड्स वगैरह की, वो अच्छा लगता है उसको दिखावा करना उसका। देन हमारा फोर्थ है in paragraph ten which word means daybreak. तो जो हमारा टेंथ है उसमें जो टेंथ वाला ये है पैराग्राफ, उसमें किस वर्ड से मतलब ये है कि डे ब्रेक। तो जब वो डॉन बोलते हैं ना, डॉन का मतलब होता है दिन, डे ब्रेक, ठीक है। Then why did Karl ask for the fire to be put out? तो कार्ल ने क्यों बोला था कि आग को अब बुझा दो? क्योंकि it was not needed any longer, क्योंकि अब उसकी ज़रूरत नहीं थी, क्योंकि अब इट वॉज मॉर्निंग, यानी अभी मॉर्निंग हो गया था, यानी it was not needed any longer, it was morning. Okay, चलिए जी। Then what were the reactions of the narrator and Karl when they saw the birds? जब उन्होंने बर्ड्स, वो दो बर्ड्स घूम रहे थे ना, तो उनको जब देखा तो uh, उनको उनका क्या रिएक्शन था उस पर? तो इसका आपका रहेगा the narrator appreciated the beauty of the birds, Karl took the gun and shoot them one by one. तो जो नरेटर था उन्होंने जब वो पहले बर्ड्स निकले थे ना, उनको उनकी ब्यूटी को बहुत ज़्यादा अप्रिशिएट किया जो हमारा लिखने वाला है, और जो कार्ल उसका कज़न है उसने गन निकाला और उनको एक कर एक एक करके मार डाला। Then why were Plunger and Pirate out of breath? तो क्योंकि इसका आप आंसर लिखोगे To be with his beloved क्योंकि वो जो आ, हमारे ये जो ये तो हमारे बर्ड्स थे ठीक है? तो they had to keep sorry they had to keep running to bring back the dead birds तो इसलिए क्योंकि उनको जो वो सॉरी मैंने गलत बोला था क्योंकि उनको उस बार बार जाना पड़ रहा था उन दो बर्ड्स को लाने के लिए। They had to keep running to bring back the dead birds then उसके बाद है हमारा how did killing the female bird affect Karl and the narrator तो जब उन्होंने फीमेल बर्ड को मारा तो उससे क्या उन पर असर पड़ा? तो ये मतलब इन पर असर पड़ता है कि जो कार्ल है reacted in a matter of fact manner तो जो नरेटर है felt the pain of separation that male bird felt तो जो कार्ल है उसने बोला कि ये मतलब अगर इसको मार देते हैं तो ये हो जाता है, यानी उसने बताया कि इससे ये मसला हो जाएगा तो वो उस पर रिएक्ट रिएक्शन देता है कि ये दूसरा भी ज़िंदा नहीं रह पाएगा। तो जो नरेटर है वो बहुत ज़्यादा पेन फील करता है और मेल बर्ड जब उससे अलग हो जाता है तो उसके लिए बहुत ज़्यादा उसको दुख होता है। Then है हमारा why did the male bird ignore danger तो जो मेल बर्ड है ना उसने मतलब उसको ख़तरे को क्यों इग्नोर किया? क्योंकि to be with his loved beloved यानी जो उसकी वो फीमेल बर्ड थी वो मर जाती, उसने बोला कि अब मुझे कोई ख़तरे से डर नहीं, अब मैं भी मर जाऊँ, मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है तो मुझे अपनी फीमेल बर्ड के पास जाना है। उसके बाद है what did the narrator wish to be wish to do with two dead birds तो नरेटर जो है उसने क्या मतलब किया जब डेड बर्ड्स uh, मर जाते हैं, दोनों डेड बर्ड्स होते हैं, उनके साथ क्या किया? तो he felt guilty and he wanted them to be together in death and he buried them together तो उस, उसको बहुत बुरा लगा uh, उनके लिए और वो ये चाहता था कि वो uh, हमेशा एक साथ मर के एक साथ रहें इसीलिए उसने उन दोनों को एक साथ दफन कर दिया। Then है हमारा in what ways were the narrator and Karl different from each other तो आपको कैसे लगा कि मतलब मतलब कैसे वो एक दूसरे से अलग है कज़न्स दोनों? तो कार्ल तो जो कार्ल है no feelings involve in anything therefore no pain तो जो कार्ल है वो किसी चीज़ से लगाव नहीं रखता है, उसको किसी चीज़ की फीलिंग्स नहीं होती है, उसको फील नहीं होता है, चाहे मरे कोई, चाहे ज़िंदा हो, उसको कोई फ़र्क नहीं पड़ता है तो इसीलिए उसको कोई पेन भी महसूस नहीं होती है। जो नरेटर है वो very sensitive even though he was a hunter felt the pain of the birds felt sense of guilt तो जो नरेटर है वो बहुत ही सेंसिटिव किस्म का इंसान है, उसको जल्दी दुख हो जाता है, वो अगर बुरा करता है उसको बहुत महसूस होता है, गलती से भी अगर बुरा हो जाता है उसको बहुत महसूस होता है और जबकि वो एक हंटर है लेकिन फिर भी उसको जो वो पेन होती है, जो बर्ड्स की पेन उसने महसूस करी और उसको गिल्ट भी होगी, उसको महसूस हुआ कि मैंने कितनी बड़ी गलती की इसको मार के। तो ये था हमारा ये वाला।
उसके बाद है हमारा second question given below are the main ideas of the story love जो हमारी स्टोरी लव हमने पढ़ी, उसके कुछ मेन आइडियाज़ हैं जो नीचे दिए गए हैं। However these ideas are not in the correct sequence तो ये सीक्वेंस में नहीं है, ठीक है? तो हमें इनको क्या करना है? अरेंज करना है वन बाय वन ठीक है? वन टू थ्री फोर करके अरेंज करना है। तो पहला है, इसमें सबसे पहले आपका आएगा जो हमारा फोर्थ वाला है। फोर्थ क्या है हमारा? My cousin Carl de Rainville invited me to go shooting ducks with him in the marshes पहले वन ये आएगा, ठीक है? तो इसके बाद जो टू है हमारा, वो आएगा हमारा थर्ड वाला sorry we I I third एक सेकेंड हाँ at about three in the morning we set out with Carl's dogs Plunger and Pirate यानी एट्थ पहले आएगा वन फिर आएगा एट्थ ठीक है? पहले फोर्थ फिर एट्थ ठीक है? सेकंड पे। उसके बाद आएगा हमारा सिक्स यानी after about an hour's wait the birds came out and we kept shooting them in turn much to the delight of the dogs ठीक है? तीसरा ये है हमारा। उसके बाद आएगा हमारा सेकंड वाला। When we were about to return home we saw two birds fly rapidly over our heads ठीक है? उसके बाद ये। और उसके बाद आएगा हमारा फिफ्थ वाला। I fired and a female teal fell almost at my feet then आएगा हमारा थर्ड वाला। That is the male teal circled round and round making heart rending cries of grief after that हमारा आएगा फोर्थ सॉरी एक सेकेंड उसके बाद आएगा हमारा नाइन्थ वाला। I felt tears well up in my eyes उसके बाद आएगा हमारा सेवेंथ वाला। That is Carl suggested that we leave the dead female teal alone so that when the male comes near we can end its pain by killing it. तो देन उसके बाद आएगा हमारा फ़र्स्ट वाला। I did not allow Carl to put the birds in the game bag then हमारा आएगा X I buried the two dead birds together in the same grave ठीक है, ऐसे करके अब हमारा आएगा, ठीक है। पहले आएगा फोर्थ देन आएगा आ, हमारा एट्थ फिर आएगा हमारा सिक्स्थ फिर आएगा हमारा सेकंड फिर फिफ्थ फिर थर्ड फिर फोर्थ फिर after that seventh after that first फिर टेंथ ठीक है, ऐसे सीक्वेंस है हमारा इसका। चलिए जी, उसके बाद है हमारा वोकेबुलरी दैट इज़ थ्री पॉइंट थ्री ठीक है, इसमें हम नए नए वोकेबुलरी सीखेंगे नए नए वर्ड सीखेंगे जो कि हम अपनी लाइफ में यूज़ कर सकते हैं फिर डेली लाइफ में। तो इसका आंसर अगर आपको यहाँ पे नहीं समझ आएगा तो आप आंसर सेक्शन में जा सकते हैं, वहाँ से भी देख सकते हैं। तो यहाँ से भी आप देख सकते हैं, ठीक है। फाइंड तो find words from the reading passage which mean the same as the following. तो यहाँ पे कुछ हमें वर्ड्स दिए गए हैं, तो इनका हमें मतलब इनके लिए हमें कुछ हमारी जो पैसेज हमने पढ़ी वहाँ से कुछ वर्ड्स चुनने हैं जो कि इधर परफेक्टली लगते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले हमारा हर्ट, हर्ट को आप लिख सकते हो। हर्ट होता है हमारा जब आपको कुछ लगी हो, जब आप मतलब आप दर्द में हो, ठीक है। तो।